हेलो दोस्तों, मेरा नाम है पंकज बोथरा, आपका बहुत बहुत स्वागत है टेक्निकल पंकज यूट्यूब चैनल पे। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर मेरा टेक्निकल पंकज यूट्यूब चैनल अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहां पर क्लिक करके जरूर से उसे सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मेरे इस चैनल पे आपको online money making, computer tricks and Android tricks से रिलेटेड काफ़ी सारे वीडियोस देखने को मिल जाएंगी एकदम हिंदी पे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो पे मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आपको अपवर्क पे कैसे काम करना है, कैसे अपनी प्रोफाइल बनानी है और कैसे वहां से आप जॉब पा सकते हैं। तो काफ़ी लोगों ने मुझे कमेंट पे बताया था कि उन लोगों को बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही है अपवर्क पे काम करने के लिए, या लोग, अ, लोगों को समझ में नहीं आ रहा है कि इसे हमें किस तरह यहाँ पर काम करना चाहिए, क्या-क्या करना चाहिए, कैसे करने से हमें काम मिलेगा, यहाँ पर क्या-क्या करें, क्या-क्या ना करें। तो आज की इस वीडियो पे मैं आपको सब कुछ बताऊंगा, तो आप लोग इस वीडियो का जो है एकदम शुरू से लास्ट तक देखिए। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए, मैंने एक अपवर्क के बारे में वीडियो बनाया था जो कि काफ़ी अच्छा रिस्पांस मुझे मिला है वो वाले वीडियो पे। तो मैंने सोचा कि क्यों ना और एक मैं वीडियो बनाऊं, तो इस वाले वीडियो पे मैं आपको पूरी इसके बारे में डिटेल्स में बता दूंगा। तो आप लोग बेसिक तो जानते हैं अपवर्क के बारे पे। यहाँ पर आपका जो भी स्किल है आप घर बैठे फ्रीलांसिंग काम कर सकते हैं और यहाँ से काफ़ी तगड़ी इनकम आप कर सकते हो। तो चलिए सबसे पहले आपको यहाँ पर, जैसा कि आप लोग जानते हैं, कोई भी ऑनलाइन साइट पे काम करने से पहले आपको साइन अप करना पड़ता है। तो यहाँ भी सिंपल है, सबसे पहले जो है आपको साइन अप के बटन पे क्लिक करना होगा। यहाँ आप देख सकते हैं साइन अप का बटन है, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ मैंने क्लिक किया। अभी देखिए यहाँ पर आपको क्रिएट एन अकाउंट का एक ऑप्शन देगा, तो आपको सबसे पहले यहाँ पर जो है अपना अकाउंट बनाना होगा। तो यहाँ पर देखिए आपके सामने दो ऑप्शन आ रहा है। अगर आप किसी से काम करवाना चाहते हैं, यानी कि आप किसी को हायर करना चाहते हैं फ्रीलांसिंग के लिए, तो आप जो है इधर आप देखिए हायर के ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। और अगर आप खुद काम ढूंढ रहे हैं, I am looking for online work, तो यहाँ पर आप वर्क पे क्लिक कर सकते हो। तो मैं जो है अपने लिए काम ढूंढ रहा हूँ, तो मैं जो है यहाँ पर वर्क पे क्लिक करता हूँ। देखिए वर्क पे क्लिक करते ही आपके सामने और एक पेज ओपन होगा जहाँ पर आपको अपनी अकाउंट बनाने के लिए वो कहेगा। तो यहाँ देखिए आपको सिंपली है एकदम फर्स्ट नेम देना होता है, लास्ट नेम देना होता है, अपना ईमेल एड्रेस दे दीजिए आप, अपनी कंट्री सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पर यूज़र नेम यानी कि कोई भी ऐसा एक यूनिक नेम दीजिए आप जो कि आपका यूज़र नेम हो। एक अच्छा सा पासवर्ड चूज कीजिए और how did you hear about Upwork, आपने अपवर्क के बारे में कहाँ से सुना। तो यहाँ पर क्लिक करते ही देखिए आपके सामने बहुत बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं, जैसे कि search engine ad, search engine results, friend, blog, forum, newspaper, event, देखिए रेडियो, टेलीविजन, अदर। तो आपने कहाँ से सुना, सिंपली यहाँ पर कोई भी एक चूज कर लीजिए। यहाँ पर चूज करने के बाद अभी देखिए टाइप the letters below, तो ये वाला जो नीचे कोड है वो वाला यहाँ पर सही सही आपको देना होगा। तो यहाँ पर अगर आप चाहते हैं कि अपवर्क आपको ईमेल भेजता रहे वो जो भी लेटेस्ट न्यूज़ है, तो आप इसे चेक रहने दे सकते हैं। अदरवाइज आप अगर नहीं चाहते तो आप जो है इसे अनचेक भी कर सकते हैं और इसको जरूर से चेक कर दीजिए आप येस I understand पर। ओके, ये इसकी एग्रीमेंट है, आप चाहें तो इसे पढ़ भी सकते हो। तो सब कुछ हो जाने के बाद आप जब गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए गेट स्टार्टेड के बटन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका जो एक अकाउंट है वो बन जाएगा, लेकिन ये पूरी तरह नहीं बना होगा। अभी आपको क्या करना है कि अपने मेल एक बार चेक करना पड़ेगा। आपके पास एक मेल आ चुका होगा, अपनी सिंपली आप जीमेल ओपन कीजिए तो देखिए यहाँ पर आपके सामने जो है एक मेल आया हुआ रहेगा अपवर्क की तरफ से। तो उस ईमेल पे जो है एक लिंक रहेगा, उस लिंक पे क्लिक करके आपको अपना जो अकाउंट है वो वेरीफाई करवा लेना होता है। तो उसके बाद जो है अपना अपवर्क का अकाउंट आपका पूरी तरह बन चुका है। ये देखिए मेरा भी मेल आया था जब मैंने अपना अकाउंट बनाया था, अपवर्क नोटिफिकेशन करके आपके सामने आएगा। तो यहाँ पर देखिए एक लिंक है, इस लिंक को क्लिक करके आप अपना अकाउंट बना लीजिए। ओके, तो जब आप सब कुछ हो जाएगा तो आपका अकाउंट बन बन चुका होगा। मैंने यहाँ पर ऑलरेडी एक अकाउंट बनाया हुआ है, तो मैं जो है सिंपली लॉगिन के बटन पर क्लिक करके मेरे अकाउंट को मैं लॉगिन कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैं लॉगिन के बटन पर मैंने क्लिक किया और वो देखिए मुझसे ये मेरा ईमेल यूज़र और पासवर्ड पूछ रहा है, तो मैं यहाँ पर सिंपली जो है दे देता हूँ। देखिए लोडिंग हो रहा है। ओके, तो अब देखिए क्रिएट your profile, आपके सामने ऐसा एक पेज ओपन हो जाएगा। तो जैसा कि मैंने बताया यहाँ पर जो है आपका जो भी स्किल है, मैंने काफ़ी लोगों से फ़ोन में भी बात किया था तो उन लोगों को भी मैंने बताया कि आपका जो भी काम में स्किल है आप उस हिसाब से यहाँ पर अपने लिए काम चूज कर सकते हैं। या छोटा काम से लेके बड़ा काम तक हर किस्म के काम यहाँ पर मौजूद हैं। तो यहाँ पर देखिए what you have told us so far, तो यहाँ पर देखिए मैंने ये ऑलरेडी चूज किया हुआ है, बट मैं अभी आप लोगों को दिखाने के लिए एकदम शुरुआती से ये आपको बता रहा हूँ कि आपको यहाँ पर क्या-क्या करना होगा, आपको किस लेवल से काम शुरू करना है और किस लेवल तक आप यहाँ पर काम कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपके सामने जो ऑप्शन आएगा what are the main service you offer to clients, आप क्लाइंट्स को अपनी कौन सी सर्विस जो है वो प्रोवाइड करना चाहते हो। तो यहाँ से आप अपने लिए चूज कर लीजिए कि आपके कौन से काम में ज़्यादा स्किल है, आप कौन सा काम सबसे अच्छा कर सकते हो। तो मेरे ख्याल से ज़्यादातर लोग जो है डेटा एंट्री का काम करते हैं, यानी कि उनकी टाइपिंग स्पीड अच्छी होती है, उनके टाइपिंग के बारे में बहुत अच्छा नॉलेज होता है। तो मेरे ख्याल से आपको राइटिंग चूज करनी है। राइटिंग आपने चूज कर लिया और उसके बाद देखिए यहाँ पर एक है what type of writing do you do. Okay, तो अब यहाँ पर देखिए select up to four types of work. तो यहाँ पर आपको चार किस्म के काम जो है चूज करने होंगे कि आप कौन कौन टाइप की राइटिंग कर सकते हो। आप चाहे तो यहाँ पर कॉपी राइटिंग कर सकते हो, grant writing, web content, other writing. Okay, तो चलिए मैं यहाँ से कोई भी एक चूज कर लेता हूँ। अगर आप चार टाइप के काम नहीं चूज करना चाहते कि यहाँ पर आप कोई एक टाइप का काम भी चूज कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर चूज कर लेता हूँ अदर राइटिंग पे, ये मैंने चूज कर लिया। अभी देखिए ये सब आपके सामने कुछ नहीं रहेगा, इसे मैं सिंपली मिटा देता हूँ। और देखिए what skills do you offer clients, आप अपनी कौन सी स्किल अपने क्लाइंट्स के साथ शेयर करना चाहते हो। तो यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा डेटा एंट्री। अगर आपने डेटा एंट्री के बारे में नहीं सुना है तो नेट पे सर्च करके आप जान सकते हैं कि डेटा एंट्री क्या होता है। आपको टाइपिंग करना होता है डेटा एंट्री पे, डेटा एंट्री कर सकते हो। और अगर आप ब्लॉग लिखते हो तो ब्लॉग राइटिंग भी कर सकते हो। देखिए ब्लॉग राइटिंग, तो डेटा एंट्री और ब्लॉग राइटिंग तो मेरे ख्याल से आपको आता ही होगा, यानी कि राइटिंग करना है सिर्फ, ये सबसे आसान काम है और यहाँ से आप काफ़ी तगड़ी पेमेंट भी ले सकते हो।
और नीचे उतारते हैं। अब देखिए यहाँ पर आपको दिखा रहा है what is your work experience level, आपका एंट्री लेवल का है या इंटरमीडिएट का है या एक्सपर्ट हैं आप। तो मेरे ख्याल से आप अभी एंट्री लेवल पे भी रहने दीजिए, अगर आप एक्सपर्ट हैं तो एक्सपर्ट भी कर सकते हैं और इंटरमीडिएट भी कर सकते हो। तो एंट्री लेवल पे क्लिक करके सी रिकमेंडेशन पे आपको क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ पर आपके सामने ऐसा एक पेज ओपन हो जाएगा। ओके, यहाँ पर देखिए सब कुछ आपको बता रहा है। ओके, देखिए यहाँ पर कैटेगरी हमने जो भी सिलेक्ट किया था सब कुछ यहाँ पर आ चुका है, सब कुछ यहाँ पर आ चुका है। आप एक बार देख लीजिए। कंटिन्यू टू क्रिएट प्रोफाइल। अच्छा, यहाँ पर आप सब कुछ हो जाने के बाद अभी देखिए यहाँ पर सबसे पहले तो आपको एक अपनी एकदम गुड लुकिंग फोटो जो है अपलोड करनी है। यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर एक फोटो पहले से अपलोडेड है। और यहाँ पर एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर अपनी आप खुद की ही इमेज लगाइए, क्योंकि क्लाइंट्स जो हैं आपको देखना चाहते हैं, किसी और को नहीं देखना चाहते वो। आप अगर मान लीजिए यहाँ पर कोई भी फ्लावर या ट्री या कुछ भी ऐसा टाइप का अगर प्रोफाइल पिक्चर लगाते हैं तो यहाँ पर वो वाला पिक्चर जो है अपलोड होगा ही नहीं, वहाँ पर एक एरर आ जाएगा। यहाँ पर फेस डिटेक्ट होना चाहिए, जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर फेस डिटेक्ट हुआ हुआ है। तो यहाँ पर अपने प्रोफाइल पिक्चर सबसे पहले अपलोड कर दीजिए। अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो एडिट फोटो पे भी क्लिक कर सकते हो। चलिए अब देखते हैं add a professional title that describes the work you do. यहाँ पर आपको एक टाइटल देना होगा जो कि आपके काम के नीचे यहाँ पर हमेशा शो होता रहेगा, तो वहाँ पर उस हिसाब से आप अपने टाइटल को दे दीजिए। तो आप अगर ब्लॉग राइटिंग करते हैं तो यहाँ पर आप उस हिसाब से लिख सकते हैं। तो देखिए दिखाने के लिए मैं यहाँ पर आपको लिखता हूँ, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ professional data entry worker. Okay, तो देखिए यहाँ पर प्रोफेशनल डेटा एंट्री वर्कर मैंने लिख दिया। अब जो है ये हमेशा नीचे शो होता रहेगा। तो अब यहाँ पर देखिए write a brief professional overview, आपको यहाँ पर एक ओवरव्यू देना होगा कि आपका कौन काम में ज़्यादा स्किल है, आपका एक्सपीरियंस क्या है, आपके किस टाइप के कंटेंट्स पे आपको ज़्यादा इंटरेस्ट है, तो उस हिसाब से यहाँ पर आपको लिखना होगा। यहाँ पर देख सकते हैं कि एग्जाम्पल दिया हुआ है, तो इस हिसाब से आप यहाँ पर कुछ ना कुछ आपको लिखना होगा, अपने बारे में लिख दीजिए। ओके, जैसे कि यहाँ पर आपको लिखना है my self, मैं यहाँ पर आपको दिखाने के लिए लिखता हूँ, ये मैं कोई ऐसे ही नहीं लिख रहा हूँ, my self Pankaj Bothra. उसके बाद जो है आपको अपने बारे में थोड़ा लिखना है कि आप क्या क्या काम करते हैं, आपका कितना साल का क्या क्या एक्सपीरियंस है वगैरह वगैरह, यहाँ पर आपको सब कुछ लिखना होगा। ओके, और एडुकेशन यहाँ पर आप दे दीजिए। और एक चीज़ यहाँ पर आप ख्याल रखिए कि आपको अपनी प्रोफाइल जो है वो हंड्रेड परसेंट कंप्लीट करनी है। अगर आप ऐसा नहीं करते हो तो बाद में जो है आपको काफ़ी प्रॉब्लम आ सकती है, यानी कि क्लाइंट्स आप पे भरोसा नहीं करेंगे। वो लोग देखते हैं कि आपकी प्रोफाइल कितनी ज़्यादा अपडेटेड है। ओके, तो यहाँ पर देखिए एडुकेशन पे क्लिक करते ही यहाँ पर आपके सामने ऐसा एक फॉर्म ओपन होगा। तो अपने यहाँ पर स्कूल दे दीजिए आप, ऐड एडुकेशन मतलब जो भी है डेट्स अटेंड जो भी है यहाँ पर अपना सबको आपको पूरा का पूरा फील करना होता है। ओके, यहाँ पर जो भी है आपका फील आप कर दीजिए, डिग्री वगैरह दे दीजिए, एरिया ऑफ स्टडी ये ऑप्शनल है, डिस्क्रिप्शन ये सब ऑप्शनल है। आप अपने मतलब एडुकेशन यहाँ पर आप पूरी की पूरी फील कर दीजिए। हाई स्कूल आप दे सकते हैं। यहाँ पर मैं जस्ट आपको ऐसे दिखाने के लिए कह रहा हूँ। ओके, यहाँ पर आपने स्कूल चूज वगैरह कर सकते हैं इस तरह। और ये जो है ये this field is required, ये जो है आपको देना ही पड़ेगा। तो ये सब आपने दे दिया तो आपका जो है एडुकेशन यहाँ पर हो चुका होगा पूरा। और है एम्प्लॉयमेंट हिस्ट्री, आपका अगर कोई कंपनी है तो यहाँ पर आप दे दीजिए, यहाँ पर पीरियड वगैरह यहाँ पर सब कुछ आप दे दीजिए, रोल टाइटल। अगर आपका आप नहीं देना चाहते तो ये आप नहीं दे सकते हैं, ऐड एम्प्लॉयमेंट। ओके, ये पूरा आपके ऊपर है, तो आपको यहाँ पर देख देख के सब कुछ करना है। तो अब जो मेन बात आता है, कोई भी ऑनलाइन साइट पे काम करने के लिए आपको अपनी इंग्लिश जो है वो एकदम फ्लुएंटली बोलनी पड़ती है, लेकिन वो ये यहाँ पर ऐसा नहीं है। यहाँ पर देखिए, अगर आप ज़्यादातर जो इंडिया के लोग होते हैं वो बेसिक इंग्लिश ठीक ठाक बोल लेते हैं। देखिए basic, I am only able to communicate this in this language through writing communication. Okay, so ये जो है ये है बेसिक का। अगर आप फ्लुएंट करते हैं तो फ्लुएंट पे भी क्लिक कर सकते हैं, मतलब आपका इंग्लिश स्पीकिंग किस टाइप का है, आपका जितना बेटर रहेगा आपके लिए काम मिलना उतना ही आसान होता जाएगा। तो मैं बेसिक ही चूज रहने देता हूँ। और अब जो बात आता है पेमेंट का, देखिए hourly rate, this is the this is the amount to client will see. यहाँ पर आपको वो अपना अमाउंट देना होगा जो कि अपने क्लाइंट्स को शो करवाना चाहते हैं, यानी कि क्लाइंट्स को पता हो कि आप कितना उनसे चार्ज करेंगे। और ये जो अपवर्क है ये ट्वेंटी परसेंट सर्विस फी के तौर पे लेता है, तो आप यहाँ जितना भरेंगे उससे ट्वेंटी परसेंट जो है अपवर्क लेगा और बाकी आपको you will receive जो है यहाँ पर नीचे शो हो जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ पर एक अपना आवरली रेट यहाँ पर जो है भर दूंगा। देखिए मैं यहाँ पर भर दे रहा हूँ, यहाँ पर मान लीजिए मैं फाइव करता हूँ, तो देखिए ये वाला जो है और ये वाला मुझे रिसीव होगा, यानी कि ये माइनस वन जो है डॉलर काट लेगा और मुझे चार डॉलर जो है वो वाला पर आवर के हिसाब से पेमेंट कर दिया जाएगा। तो आप यहाँ पर अपने हिसाब से अपनी रेट भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक एग्जांपल के तौर पे ये आपको ऐसे ही देके दिखाया, आप यहाँ पर बढ़ा भी सकते हैं अपने रेट को और घटा भी सकते हैं।
और देखिए how many hours आप कितने घंटे काम कर सकते हैं, यहाँ पर आपको उसको मेंशन करना है। More than thirty hours per week, less than thirty hours per week, as needed, open to offers. तो है मैं जो है यहाँ पर more than thirty hours per week पे क्लिक रहने देता हूँ, क्लिक कर देता हूँ। What types of project are you interest in, तो आप यहाँ पर अपने किस टाइप के प्रोजेक्ट पे आप ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हैं वो यहाँ पर आपको मेंशन करना है। और उसके बाद यहाँ पर आपको पूरा का पूरा जो है एड्रेस देना होता है अपनी, यहाँ पर पूरी की पूरी एड्रेस वगैरह दे दीजिए, यहाँ पर सिटी दे दीजिए, अपनी कंट्री दे दीजिए, पोस्टल कोड दे दीजिए, यहाँ पर आपको फ़ोन नंबर दे देना है। तो दोस्तों अगर इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई भी टाइप का प्रॉब्लम आ रहा है तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं। हालांकि काफ़ी लोग मुझे कॉल करके पूछ लेते हैं पर्सनली, तो आप भी मुझे कॉल कर सकते हो, मैंने नंबर दिया है डिस्क्रिप्शन पे मेरा। तो देखिए रिव्यू प्रोफाइल एंड सबमिट पे आपको, तो देखिए आपकी जो प्रोफाइल है अभी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने जो जो भी दिया था सब कुछ यहाँ पर आ चुका है। You are almost there, okay. अभी जो है यहाँ पर देखिए सबमिट my profile के बटन पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देखिए आपके सामने एक ऐसा पेज ओपन हो जाएगा, यही पेज आपको चाहिए। यहाँ पर आप देखिए आपकी प्रोफाइल जो है कितनी परसेंट कंप्लीट हुई है। लगभग मेरी जो प्रोफाइल है फोर्टी परसेंट कंप्लीट हो चुकी है, क्योंकि मैंने यहाँ पर मैंने वर्क हिस्ट्री नहीं डाली है, जो कि है प्लस थर्टी परसेंट जो है मेरी कंप्लीट कर देगी। तो यहाँ पर आप डाल दीजिए इसे। आपका ये प्रोफाइल, आप एक चीज़ याद रखिए, आपके ये प्रोफाइल आपका आधा काम कर देता है। यहाँ पर मान लीजिए आपका अगर प्रोफाइल अपने एकदम भी अपडेट नहीं रखा है तो क्लाइंट्स को आपके ऊपर भरोसा करने पर थोड़ी दिक्कत हो सकती है, इसलिए आपकी प्रोफाइल जो है हंड्रेड परसेंट अपडेटेड रखिए। तो अब जो बात आता है काम का, कि यहाँ पर आपको किस टाइप के काम मिलेंगे। जैसे कि मैंने वहाँ पर लिखा था डेटा एंट्री के बारे में, तो यहाँ पर आप डेटा एंट्री लिख के भी सर्च कर सकते हैं, डेटा एंट्री, ओके, और यहाँ पर आप सर्च कीजिए। तो आप यहाँ पर डेटा एंट्री के भी काफ़ी सारे पार्ट्स होते हैं। देखिए data entry, Microsoft Excel, internet research, visual assistant, virtual assistant, sorry, okay, data entry यहाँ पर सर्च करते हैं तो यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे जो है आपको वर्क्स मिल जाएंगे। देखिए यहाँ पर इतने सारे जो है जॉब्स फाउंड हो चुके हैं, लगभग छः हज़ार सात सौ छिहत्तर जॉब है डेटा एंट्री के। तो यहाँ पर जैसा मेंशन किया हुआ रहेगा इस हिसाब से आपको उनके काम करने पड़ेंगे। डेटा एंट्री ऑपरेटर है, design and develop employee 360 in Survey Monkey. यहाँ पर आपको धीरे धीरे सब कुछ समझ में आ जाएगा, जैसे जैसे आपका इस साइट पे एक्सपीरियंस बढ़ेगा तो आपको काम करने में उतने ज़्यादा मजा आएगा और आपके वर्क एक्सपीरियंस भी उतनी ज़्यादा ग्रो होंगी। देखिए डेटा एंट्री ऑपरेटर, यहाँ पर काफ़ी सारे जॉब्स हैं, आप सब कुछ जॉब को देखिए, आप उसके बाद आपको जो इंटरेस्ट लगे वो काम यहाँ पर आप कर सकते हैं। देखिए डेटा एंट्री, वेब रिसर्च, काफ़ी सारे हैं यहाँ पर, आप नेक्स्ट भी कर सकते हो।
देखिए यहाँ पर नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए कि आपको कैसा क्या काम करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो है ये इंटरमीडिएट के लिए है, यानी कि जिनका थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है, क्योंकि आपका कुछ भी एक्सपीरियंस नहीं है इसलिए जो है आप एकदम शुरुआती तौर पर यहाँ से काम कीजिए। हाँ देखिए एंट्री लेवल का यहाँ पर दिखा रहा है, देखिए एंट्री लेवल, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना होता है। एंट्री लेवल का आपको काम करने से ये फ़ायदा होता है कि आपको आपका अगर एक्सपीरियंस नहीं है यहाँ पर तो आप अपने काम को यहाँ पर दिखा सकते हैं। I am looking for freelancer with the lowest rates. तो इसके पूरे डिटेल्स हैं, आपको कैसे क्या काम करने होते हैं यहाँ पर सब कुछ लिखा हुआ रहता है और आपको उसके बाद जो है सबमिट ए प्रपोजल पे क्लिक करना होता है। देखिए यहाँ पर ऑनगोइंग प्रोजेक्ट जो है सब कुछ है यहाँ पर। और जब भी आपका जो प्रपोजल है वो अगर आपका कोई भी टाइप का मैसेज वगैरह आता है तो आपको यहाँ पर देखिए एक मैसेज का टैब है, यहाँ पर देखिए एक बेल का आइकन है, यहाँ पर आपको मैसेजेस शो होने शुरू हो जाता है, शो होना। तो आपको यहाँ से लगभग सेवेंटी फाइव डॉलर्स या एट्टी डॉलर्स जिस तरह का काम होता है डेटा एंट्री पे आपको बहुत अच्छे से बहुत आसानी से मिल जाता है। तो यहाँ से तो आप इस टाइप के जॉब्स वगैरह पा सकते हैं। ओके, अब जो सबसे एकदम ज़्यादा बात आता है कि आप यहाँ से पैसे कैसे निकल आए, तो आपको यहाँ पर देखिए अपने प्रोफाइल पे क्लिक करके यहाँ पर देख सकते हैं सेटिंग्स का एक आइकन है, सेटिंग के आइकन पे क्लिक करना है। तो देखिए आपको जो है सिक्योरिटी क्वेश्चन यहाँ पर आएगा, तो आप इनके क्वेश्चंस को देख लीजिए कि आपको कौन सा पसंद है। Your mother's maiden name, your favourite song, आप यहाँ से कोई भी एक चूज कर लीजिए। देखिए यहाँ पर आपके अकाउंट की पूरी की पूरी जो है इन्फॉर्मेशन वगैरह आ चुकी है। यहाँ पर मैं इसे शो नहीं कर सकता इसीलिए मैंने इसे थोड़ा ब्लर रखा है। तो यहाँ पर आप देखिए अभी यहाँ पर जो होगा गेट पेड, गेट पेड के बटन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए सारी की सारी जो पेमेंट डिटेल्स वगैरह है यहाँ पर सब कुछ आ जाएगा। Payment details, it may take three days to activate your payment method. Okay, देखिए सेटअप नाउ, यहाँ से जो है आप काफ़ी तरीके से अपने लिए पैसा विड्रॉल कर सकते हैं। पेपाल की मदद से, पाइनियर की मदद से, स्क्रिल की मदद से आप डायरेक्ट बैंक ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं, वायर ट्रांसफ़र। ओके, देखिए यहाँ पर जैसे आपने क्लिक किया तो यहाँ पर आपके सामने काफ़ी सारे जो है ऑप्शंस आ रहे हैं। जैसे कि मैंने बताया, यहाँ पर आप direct to local bank, INR, okay, PayPal की मदद से कर सकते हैं, पेनीड की मदद से कर सकते हैं, wire transfer, direct to US bank, यहाँ पर इन सब मेथड के मदद से आप लोग अपने लिए पैसे निकलवा सकते हैं। तो सबसे पहले तो आपको काम की ओर थोड़ा ध्यान देना होगा, उसके बाद आपको वो लोग पेमेंट करेंगे आपको। तो सबसे पहले तो आप काम यहाँ पर मन लगा कि ठीक से कीजिए। तो इस वीडियो पे मैंने आपको बता दिया कि आपको कैसे क्या करना है, आपकी प्रोफाइल अपने कैसे क्रिएट करनी है, कैसे क्लाइंट्स को कन्विंस करना है, कैसे उन्हें बताना है कि आप अच्छा काम कर सकते हैं। आपका जितना ज़्यादा एक्सपीरियंस होगा यहाँ पर आपको काम करने पे उतने ज़्यादा आसानी होगी और उतनी ज़्यादा आपको काम मिलेगा। और एक चीज़ का यहाँ पर याद रखिए, अगर आपको एक बार काम मिल गया तो दोबारा से आपको वही क्लाइंट जो है आपको काम देगा और इस तरह जो है आपकी लेवल हाई होती जाएगी। तो इस तरह आप अपवर्क पे काम कर सकते हैं। मैंने आपको पूरी डिटेल्स पे बता दिया कि इसे यहाँ पर आप कैसे क्या करेंगे। तो उम्मीद है मेरा ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा। अपवर्क के बारे में जो लोग फ्रीलांसिंग काम करना चाहते हैं अपवर्क पे, तो वो लोग मेरी पिछली वीडियो को भी देखिए ताकि आपको अपवर्क अपवर्क के बारे में पूरा का पूरा नॉलेज हो जाए। और आप ये वाला वीडियो तो देखना मत भूलिए। So thanks for watching guys. इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए इस वीडियो पे, मुझे कॉल कीजिए अगर आपको कोई परेशानी आ रही है। सो, मिलता हूँ एक अगली वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय।